नमस्कार दोस्तों, मैं बता रहा था आपको कि ai पैरामीटर्स कैसे काम करेगा। तो अभी आपने वीडियो में देखा होगा मेरा कि वो बायोटेक पे कैसे काम कर रहा है। अब मैं बता रहा हूँ आपको कि पैराम parameter data analysis data analysis पे ai कैसे काम करता है। डाटा एनालिसिस को एक्यूरेट कर देगा। अब आप डायग्नोस को वर्ड को मैं यूज कर रहा हूँ, जैसे आप पैथोलॉजी में जाते हो तो अगर मान लो कोई रिपोर्ट आप देखते हो तो कोई रिपोर्ट का एक रेंज होता है कि सात मिलीग्राम से लेके चौदह मिलीग्राम तक, तो ये अब तक का डायग्नोज था। लेकिन जब ai इस field में सक्सेस हो जाएगा तो वो आपको बताएगा कि seven point one two three, मतलब डेसिमल के चार पाँच डिजिट तक वो एक्यूरेट बताएगा कि ये आपका डायग्नोज का रिपोर्ट है। इससे क्या होगा, जब जब सॉल्यूशन और जब ट्रीटमेंट किया जाएगा डॉक्टर के थ्रू तो आपको वो एग्जैक्ट एग्जैक्ट दवा, क्योंकि ये तब तक मेडिसिन field में भी काम कर चुका होगा और एग्जैक्ट मेडिसिन आपको दिया जाएगा। तो इस हिसाब से ये ai टेक्नोलॉजी आपके हेल्थ को बहुत इम्पैक्ट पहुंचाएगा, बहुत काफ़ी हेल्पफुल होगा। और अगर मैं देखा जाऊं कि कॉमर्स के स्टूडेंट जो एक्सेल अच्छा चलाते हैं, एक्सेल पे अच्छा कमांड है, तो वो कैसे काम करेंगे, उन लोगों को डाटा पैरामीटर्स बनाना रहता है, डाटा एनालिटिक्स का जॉब होता है। तो डाटा एनालिटिक्स का जॉब क्या होगा कि अब जब डाटा एनालिटिक्स का जॉब होता है तो बहुत सारा कमांड लिखा जाता है, लेकिन जब ai टूल्स जब इस पर यूज़ करेंगे हम लोग, तो जो डाटा एनालिटिक्स का जॉब है, डाटा एनालिटिक्स का पैरामीटर्स है, डाटा एनालिटिक्स हम लोग करते हैं कि कौन सा प्रोडक्ट, कौन सा आदमी, कौन किस समय, कितने लोगों के बीच में कैसे वो काम किया, क्या क्या रिपोर्ट्स बनना है, तो वो सारा पैरामीटर्स ai टूल से बहुत ही आसानी से बन जाएगा। तो आप ऐसा ना सोचो कि सिर्फ ये एक टेक्नोलॉजी field में ही जाएगा, जैसे मोबाइल को बहुत अच्छा एडवांस बना देगा, ऐसा नहीं, ये आपके लाइफ में भी इम्पैक्ट डालेगा। आप जैसे बल्ब ले लो, आप अभी तक बल्ब पहले यूज कर रहे थे, फिर उसके बाद सी एफ एल आया, फिर एल ई डी आया, तो आप सोचो कि ai आ जाने से वो अब कितना नैनो टेक्नोलॉजी होगा और कौन सा जनरेशन होगा, कौन सा जनरेशन होगा, कौन सा डेवलपमेंट होगा जिसमें बल्ब की जो क्वालिटी है वो इतना इन्हांस हो जाएगा और उसका जो खर्च है वो बहुत ही कम हो जाएगा। तो ai जो है इम्पैक्ट सारे कैटेगरी पे देगा। कोई ज़रूरी नहीं है कि आप सोच रहे हैं कि मेरा मेरा कोई लेना देना ही है। आप, आप मुझे बताओ कि आपका कौन सा field है, तो मैं उस field के बारे में पूरा डीप एनालिसिस करके आपको बताऊंगा कि आपके field को ये कैसे help करेगा। अगर आप बैंकिंग field से हैं तो आप मुझे बताओ कमेंट करके कि बैंकिंग field में ये कैसे help करेगा। अगर आप इंश्योरेंस field में हैं, अगर आप ट्रैवलिंग field में हैं, अगर आप कंस्ट्रक्शन field में हैं, अगर आप बायोटेक्नोलॉजी field में हैं, टेक्निकल field में हैं, एडवाइज़र field में हैं, आप जो भी field में हो, आप मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको कौन से field का जानना है, ai आपको कितना help करेगा और ai आप कैसे सीख सकेंगे। तो अगर आपको पूरा डीप जानकारी चाहिए अपने रिलेटेड field में ai कैसे काम करेगा, तो आप मुझे कमेंट करके बताएं। और ऐसे ही शानदार वीडियो ai के बारे में जानने के लिए आप मुझे वीडियो देखते रहें मेरा। Thank you दोस्तों।